बढ़ एलो है फजह कि एवर्ट इल्ड एवरिवन यहीं लास्ट लेक्टर में आ अपको यह कुश्चन होमवक में दिया था पिल प Eğer को थे ऑर मैं नहां को बता है कि हम पहले की कुश्चिन कर चुके तो दोबारा कैसे आ गया है. यजी यह सेम गॉषेंड नीहीं किया था. कुकि प्रीविश समय पीक्रिवेस्टेस में कि उन्स पीक्ता वान पास एलमेंट्स को तो दूर्टेस्ट प्रतान अरे होता की. फथांस ॥पारे नान ग किसी अग्या। तो अगर sorted word missing है तो इसका मतलब क्या होगा हम of course by default random मेरे मान करके चलेंगे मतलब it may or may not be sorted मतलब sorted की कोई guarantee हमारे पास नहीं है यहाँ पे तो roughly हम unsorted ही मान करके चलेंगे फिर कैसी चलो बताओ भग कैसे करें इस question को तो बहुत सारी तरीके होंगे तो first algorithm number one क्या होगा वही linear सर्च लाओ end times है ना तो मेरे ख्याल से और ज्यादा मुझे बोलने की उतने हो नहीं चीछी जैसे हमने elements लेते 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700 यही example हम बार-बार ले रहे हैं index number 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 तो यह a plus b is equal to 1000 अमारे कुछ है यह algorithm number one क्या होगा यह रहे हैं जाती है तो पहले आप इसको भी एमानना और यहां पर आप b लेने के लिए हमारे पास n-1 चोइस होगी एक एक बीमान करके काम करना, फिर एक को आगे खिसकाना, एंड सॉन, तो वही बात आप अभी, एंड टाइमस लिनियर सच लगा दी, तो ज्यादा मेरे खिल से मुझे बोलने की जूरती नहीं होनी चाहिए, तो अलगर्ण नमबर वन क्या कहेगा, एंड स्क्यर, ठीक है, अलगर्ण नमबर टू, बताव भी, शाबाश, अलगर्ण नमबर टू में हम क्या करा करते थे, बाइनरी सर्च की हल्प से काम करने कोशिश किया करते थे, यह प्रीवेस लेक्चर से ही सारा, मतलब, कंटिनुएशन में है, तो अगर आपने प्रीवेस लेक्चर नहीं देख तो इस सब चीजे में आपको आगे बताने हैं सौर्टिंग के लिए, रफली हमेशा याद रखना कि एनलोग एन से हम काम करेंगे, ठीक है, एन में भी काम होता है, लेकिन अगर ओर एन में या ठीट एन में काम करना है, तो इसके लिए कुछ कंडिशन से रहती हैं, और इतनी बात हमेशा आपको याद रखनी है, जभी भी आरे आएगा, आपको सौर्ट करना होगा, आपको बोलने कॉम्पलेक्सटी एन लोग एन, बस काम खतम, ज्यादा बोलने के जुरती रहें, और डीटेल आगे बोलूँगा, कैसे लगता है, क्या होता है, क्या होता है, अठीट गेल, टीटा अन लोग एन, स्टेप नबर टू का, तो अवरलल टाइम कितना हो जाएगा, जी, थीटा अन लोग एन, ठीक है, यह हो गया जी, अल्गौर्दों नमबर टू, अब आ जाते हैं, अल्गौर्दों नमबर थी पे, जो हमारा ग्रीडि होता था, बट ग् कितना टाइम खर्च कर दोगे आप, n log n, अच्छा, step number 2 में, फिर जाकर कि आप greedy लगा पाऊगे, उससे पहले तो greedy लगा नहीं पाऊगे, और वो कितना टाइम लेगा, theta of n, ultimately, overall time कितना हो जाएगा, theta of n, I hope आप समझ पा रहे हो गया, ठेक है जी, तो मतलब, algorithm number 2 और 3 ने approximately same behavior show किया है, अगर mathematically बात करूँ थोड़ा, deep में जाकर किया बात करूँ तो algorithm number 3 थोड़ा सा better है, algorithm number 2 से, है ना, but दोनों की complexity सेम है, तो मैं आपको बहुत बर बताया था, कि बेशक से दोनों का time theta n log n है, दो algorithm है, आपके पास, दोनों का time theta n log n हो सकता है, लेकिन एक algorithm दूसरे algorithm से थोड़ा से थोड़ा से बेटर बिहेव कर सकता है, just because of that constant factor, तो यहाँ पे n log n देखो, पिसले बाले में क्या था, sorting के लिए भी n log n और फिर आगे searching वाली बात, यहाँ पे क्या हुआ, sorting ले तो n log n लेकिन वो सर्चिंग के लिए मतलब गृड़ी हमने लगाया तो n आया था, थोड़ा सा फरक तो है, but asymptotically सेम है, दोना algorithm asymptotically सेम है, but mathematically बात करेंगे तो algorithm number 3 थोड़ा सा बेटर निकलेगा algorithm number 2 से, यहाँ बहुत जदा बड़ा होगा तो लगबख दोनों सेम ही बिहेव कर रहे हैं, लेकिन फिर भी एक algorithm दूसर algorithm से फोड़ा सा बेटर बिहेव कर सकता है, अगर आप रॉपर मैथेमेटिकली देखेंगे, but इतना फरक हमारे को पड़ता निये हैं, करते हैं, जब n 10 to infinity होता है, बार बार आपको एक्सांपल देता हूं, चार पाज नंबर को सौर्ट करना है, तो आप क्यों algorithm लिख होगा है, क्यों program बनाओगे, कंप्यूटर में उसको डालोगे, चलाओगे, बैटर है कि खुद से manually short कर लो, तो अगर एक लाख नंबर्स हैं, दस लाख नंबर्स हैं, उनको short करना तब computer का use आएगा, तो when n tending to infinity, when n is very very large, वहाँ पर जातर use किया जाता है, तो asymptotic notations का ही जातर use हम algorithm में करते हैं, तो asymptotically दोनों बराबर है, बट वैसे थोड़ा सा फारक है, इन में A3 थोड़ा सा better है A2 से, algorithm number 3 is little bit better than algorithm number 2, चला, आजाते हैं आगे, मैंने काफी बार बोल दी, अब समझ गे होगे, चलो जी, अब मैं इसी concept को generalize करना चाहता हूं, तो let me make a copy of this slide, copy, और यहां पर हम कर देते हैं, paste, अब मैं आपसे बात करता हूं, तो फरक तो बेटा देखो यह यह था न, analog N साथ आपको चिपका देना है बस, तो मैं यहां पर कितना सामनी से करके दिखाऊंगा, देखना आपको बहुत मज़ा जाएगा, करना क्या होगा, a plus b is equal to 1000 है अगर, तो आप क्या करोगे, theta N square है, साथ में n log N साथ जोड़ दो, तो of course theta N square ही आजाएगा, यहां पर theta N log N था साथ में एक और n log N लगा दिया होगा, तो वही n log N ही रह गया, यहां पर theta N था साथ में एक n log N और extra एड़ होगा, तो ultimately यह भी n log N ही आ जाएगा, तो यहां पर आप बस theta N log N साथ साथ एड़ करते जाओ, काम ख़ता मतला जाएगा, तो you just add theta N log N भी देट, will be our answer theta N के साथ, फिट theta N log N चिपका देना, तो ultimately एड़ करने से theta N log N हमारे पास अंसर आएगा, तो algorithm number 3 के लिए time लग जाएगा जी N log N, theta N log N, for A plus B is equal to 1000, अब अगर तीन नमबर होते तो, तो यहां पर N cube plus में साथ में साथ जोड़ते जाएगा, theta N log N, और यहां पर भी N square के साथ theta N log N, तो ultimately घुमा फिरा करके यही ऐसी से उठके आजाएगा, जो था हमारे पास, तो ऐसे ही, अगर आपके पास से 10 numbers होते, तो यही करना था, theta N power 10 plus theta N log N, for the sorting, यहां पर भी बात है, plus theta N log N, यहां पर भी बात है, यहां पर भी बात है, theta N log N, तो घुमा फिरा करके यही answer आजाएगा, तो मतलब जब आपको सिर्फ 2 number ढूढ़ने है, A plus B is equal to 1000, तब हमारा sorted और unsorted में फरकाया था, unsorted वाले और sorted वाले में algorithm 1, 2, same थे, algorithm number 3 में फरका आगया, algorithm number 3 में sorted वाले में N लगता है, लेकिन यहां पर N log N time लग रहा है, बट अगर आप आगे 3 numbers सर्च करने के लिए जाओगे, A, B, C, या फिर आगे 10 numbers, कितने भी सर्थ, 3 या 3 से ज़्यादा number के आप सर्चिंग करोगे, कोई फरक नहीं पड़ने वाला, same to same complexity आएगी, क्योंकि just you have to add theta N log N with it, बस, और कुछ है ही नहीं, तो N log N से सारे ही बड़े आ रहे थे, तो फिर, of course, वही A, S, D, सूट के आ रहे हैं, तो I think मैं यहाँ पे छोटी से मिस्टे करेगा, sorry for that, तो इसको हटा दो आप, क्योंकि लीनर सर्च चला रहे है, लीनर सर्च में तो क्या ही जूर्त है, यहाँ पे भी हटा हो गई, और यहाँ पे भी हटा हो गई, तो algorithm number one में तो कोई चीज है ही नीचे, sorted हो चाहे unsorted हो, क्योंकि linear सर्च लोने पर चलती है, sorted पर भी unsorted पर भी, algorithm number two और three से फरक्षिर हो जाएगा, algorithm number two में क्योंकि बाइनी सर्च चाहिए थी, तो आपको पहले array को sort करना पड़ेगा, तो चाहे already sorted हो, चाहे already unsorted हो, आप sort कर ल तो algorithm number three में एक्स्टा टाइम जोड़ना पड़े गया, because you have to sort दाहरे, और आगे end टाइम मोर लगना ही था, तो ठीटा एनलोगन, ठीक है, हाँ, बस तो इसमें आया है फरक, algorithm number three में फरक आया है, इन two variables, आगे three variables, three और more variables की जब आप बात कर रहे होगे, उस scenario में, सभी algorithm सेम ब आप तरवाल हो, मुझे इसमें को दिक्कत ही नहीं है, तो क्योंकि आगे ये शुरू में एन स्क्वेर लॉगन है, एन स्क्वेर है और यहाँ पे एन पावर 9 लॉगन है, एन पावर 9 है, तो उसके आगे एन लॉगन की क्या ही होगाता है, एड कर लोगों को फरक ने पड़ समझी होगे, और जाद मुझे नहीं बोलना ची, आजाते हैं आगे, चलो, आजी, जनरलाइज होग चुका है, अब नेक्स सवाल देखते हैं, सौर्टिड एरे ओफ एन इंटीजर का, पाइंड एन टू एलिमेंट सच देट एपलेस बी इस ग्रेटर दन 1000, कैसे निकाले है, अपना एक्जामपल वही लुठाते हैं, 100, 200, 300, वाला, कहां गया एक्जामपल यह रहा, क्या करें भी बताओ, दो मिनट सोच के जवाब देना है, जल्द बाजी मत करना, यह आपके गेट का आया हुआ कोश्चन है, तो थोड़ा सा ट्विस्ट हो सकता है, इसमें भई, काम खतम, थीटा वन में आंसर है, कोई टैंसए नहीं, कोई बेस्ट, कोई वर्स कोई आवरेज नहीं, थीटा वन में सीधा आंसर, constant time में, क्यों लास्च के दो देखोगे तो वही तो आगर उनका सम आ घाजार से बड़ा, तो थीक है, हमने रहे रहे हो लेकिन, आगर हजार से उपर आ गया तो काम खतम हो जाएगा नहीं आया तो बोल दोगे कि और आगे मैं क्यों ही सर्च करूँ कि जब इन दोनों इतने बड़े एलिमेंट इन दोनों को जो थे वो सबसे बड़े एलिमेंट से लार्जेस उनको एड़ करके हजार नहीं आ रहा तो तो हम क्या काएंगे कि बाकियों से आने का कुछ हवाली नहीं पादा तो क्यों वो तो पीछे तो और देखोंगे तो और चोटे हैं बड़े तो हैं नहीं आई होप आप समझगे होगे तो एवरी केस में ठीटा बन में आंसर आ जाएगा तो यही सबसे दोनों बड़े एलिमेंट से उनको रिटन करा देना उन दोनों का सम आफकोर्स हजार से बड़ा होगा तो वो यह दोनों हमारे आंसर होगे क्योंकि इसने यह पर्टिकुलर करने के जुरती है लास्ट के टो एलिमेंट्स को रेटन करा हो काम ख़ता हो वेरी वेरी इजी क्योंकि यही सबसे बड़े होंगे लार्ज़स दो से कि लार्ज़स चलो शाबाश नो ड़न को रगल स्वाल अगया अब और बड़ी आ सवाल आ गया अन एरे ओफ एलिमेंट्स अब देखो आप वही बात है प्लीज बहुत ध्यान से पढ़ना है पेपर में आप बोलोगे कि सेम तो सेम कोशन अभी तो करा है लेकि नहीं बेटा इसमें एन एरे ओफ एन एन इंटीजर से और यहां पर शॉटे डिर और शॉटे और मिसिंग है तो फिर अपने अपने अब टाइम लगाओगे और उसके बाद स्टैप नमबर टू में रेटरन लास्ट टू एलिमेंट्स रेटरन लास्ट टू एलिमेंट्स और उसपर ठीटा वन ताम तो अल्टिमेटली ओवराल टाम कितना लग जाएगा ठीटा एन लोगन बेर सिंपल यह सब के दिमाग में लेकर आगा अगर आप ध्यान से देखो सॉर्टिंग करने का मतलब क्या होता है आपने पूरा honest कर दिया मतलब in the sense एक सब्से लार्ज़स यहां पर होगा second largest यहां 3rd largest, 4rd largest, 5th largest, end zone और जो सबसे पहले element होगा सबसे smallest element होगा तो आपने सभी को arrange क्यों कर दिया यहां से समझो largest, 2nd largest, 3rd largest, 4th largest, 5th largest ऐसे से करके आपने सारे ही element arrange कर वहारे, क्या जूर्ट है वही सिरफ एक largest और एक 2nd largest दो element ढूंड के layout array में से अगर 1000 से उपर आगया आपका काम खतम है अगर 1000 से उपर नहीं आया या 1000 के बराबर आगया आप बोल जोगे कि जब 2 largest का ही सम नहीं है तो फिर भागिया ने का कोई सवाल ही ने पैदा होता तो आपको simple क्या करना है array में से आपको 2 elements निकालने एक largest और एक second largest निकालने के लिए एक simple linear शर्च लगाओ उसमें जो भी largest आएगा वो निकल जाएगा और वो हटा करके उसको फिर दुबारा array पे linear शर्च लगा देना और फिर second largest निकाल देना समझ रहे के नहीं समझ में आगया है थिंक हम क्या कह रहे हैं बहुत असान काम है भी है ना मेरे को ज्यादा बोलने जीए ओ टेकनिकली बलूँ ओ टेकनिकली बलूँ लार्च और second largest है यह ना बबल सौट के दो पासिस सलादो बस ठीक है बबल सौट का पहला पास चलाओगे तो सबसे आखरी में करके खड़ा हो जाता है और second पास चलाओगे तो फिर second largest यहां पर आकरके खड़ा हो जाएगा तो दो largest आगे काम खता है इस तरी के से आप सोच सकते थे ठीक है तो अभी मैंने वैसे आफकोर्स बबल सौट पढ़ा ही नहीं लेकिन जिसको आइडिया होगा बबल सौट का वो समझ गया होगा नहीं तो आप सिंपल इलाज करो क्या एक लूप चलाओ रफ ज्यादा इतना डिटेल में नहीं आप एक लूप चलाओ लो मैं चला कर दिखाता है फोर i is equal to 0 या i is equal to 1 i less than equal to n i plus plus ठीक है at t is equal to x of 1 ले लेना और फेड़ा बोल देना if t is greater than x of i या t x of i is greater than t तो आपको क्या करना होगा t is equal to x of i यह तो बहुत अदाम से आप समझ सकते हो कि अगला element जो है वो बड़ा निकल के आ रहा है इससे t से तो यह t is equal to x of 1 कर लेना तो यहां पर 2 से शुरू कर लेना कि क्या होप आप समझ पारे होगे मैं क्या कहने की कोशिश कर रहा हूँ और भी अप्टब सा इसमें कोड में चेंज करके दोनों निकाल सकते हो तो आपने यहां से समझ सकते हो यह काम फिलाल मेरा है नहीं मैं जब largest smallest निकल रहा हूँगा आपको एरे के अंदर डेटा से पड़ा रहा हूँगा वहां ओ डीटेल में बात करूँगा अब ही मेरे ख्याल से कोई सेंस नहीं बनता है बोलके यहां पर टाइम वेस्ट करने का थेक है जी तो वहां पर राम से समझाओंगा और मिन मैक्स वाला डिवाड इन कॉन कर में अलगोर्दम आएगा वहां पर डीटेल में समझाओंगा अब ही मिनिममम कैसे निकालता है मैक्सिमंम कैसे निकालते हैं और ठीक है रफ आईडी आपको मिल चुकह को है बस आपको इतना संसार होगा कि दो एक्चुली बात करोगे तो roughly 2N time, plus 1, minus 1 की पीछे भागोगे, इस से ब्रेक्टर नहीं आएगा, बार वर मैं आपको सम्झाता हूँ, सिंपल भाशन में बोलो roughly, approximately 2N time, 2N comparisons, इसको अब theta n कहें के भागो time बचाओ अपना, theta n time में हमारे पास largest और second largest आजाएंगे, बस उनका सम करके आपको return करवाना है, तो हमारे पास algorithm number 2 जो था, वो क्या कहेगा जी, आप theta n में इसको कर सकते हो, एक scan में, तो दो scan लगें आपके, एक scan में largest निकलाया, फिर next scan में second largest निकलाया, और largest or second largest को add करवाया, और उसका sum देख लिया, अगर 1000 से उपर आ रहा होगा, तो बेटा वो दोनों return करवा देना, नहीं तो फिर आप बोल देना के नहीं मिलने वाले, क्योंकि जब largest or second largest मिलके 1000 तक नहीं पोजा पार तो बाकी तो सारे चोटे ही है, मैं आपको homework में दे करके भाग रहा हूँ, मैं ज्यादा लिखूंगा उसमें it will simply waste our time, थोड़ा सा time लगाओ, coding करो, ठीक है, थोड़ा सा कर लो, मतलब mind wide open up हो जाएगा और कुछ नहीं, और है बड़ा आसान, कुछ नहीं है, मैंने सारा कुछ तो बोली दिया है, छोड़ा ही क्या है, सब कुछ तो बोल दिया है, तरना बस आपको थोड़ा सा ही सोचने है, second largest कैसे निकलेगा, चलिए, आते हैं जी, आगे, let me jump to the next slide, इसको no down करो, हो गया, ठीक है, next बहाते है, a sorted array of any integer elements, find any two elements such that, elements such that a plus b is less than 1 जाट, इसके लिए क्या करें, आगे उसे type का है, sorted array है, तो आपको कोई भी दू element बताना है, जिनका sum less than 1000 आता हो, तो आप वही बात है, वही ले लो, जैसे आपने लिया होगा, 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, ऐसे हमने ले लिए, शुरू के दो element रिटरन कर आओ, काम खता है, आपको कोई भी 2 element देने, जिनका sum 1000 से कमाता हो, शुरू के 2 हैं, जो सबसे छोटे ही हैं, अगर इनका sum भी 1000 से बड़ा आ रहा है, या बराबर आ रहा है, तो फिर आगे तो और ज़्यादा बड़े बेठन को तो रिटरन करने का को मतलब भी नहीं है, sorted या तो theta 1, every case, काम खत अगर नेक्स्ट, आप समझ पार होगा, या उन-sort it रहा है, तो मैंने सिंपल लिख दिया, an array of elements, find any two elements such that a plus b is less than 1 था होगा, तो तो a के लागा, same to same है, question कुछ भी नहीं, step number 1, आप sort कर लो, sort कर लो, और इस में कितना time खच कर दोगे, theta n log n, और step number 2 में क्या करोगे, आप, ज step number 2 में, constant time, ultimately, गुमाफिर, अगर ये कितना time लगया, theta n log n, अब यहां पे भी मुसीबत, आपने पूरा sort कर दिया, तो आपको smallest और second smallest चाहिए था, लेकिन आपने तो smallest return करा दिया, smallest के निकाल लिया, second smallest, third smallest, fourth smallest, and so on, सारे के सारे range कर, हमारे क्या जूरत है, शिर्थ दो ही करो smallest or second smallest, ठीक है, तो उसके लिए क्या कर सकते है, तो अगर आपको थोड़ी-छोड़ी sorting आती हो, तो selection sort के दो पासिस से ला देना, आपको खतम हो जाएगा, smallest or second smallest आपको मिल जाएगा, तो बस, वो मिल गया, तो अब उनका sum करके return करा देना, देख लेना, अगर हो 1000 से उपर आ हजार से उपर आ रहा है या बराबर आ रहा है, तो कोई फाइदा नहीं उनको return कराने काम बोल देंगे कि नहीं मिल रहे है, क्योंकि जब दो smallest इन मिल तो बड़ी है, और अगर उनका sum less than 1,000 अगर उनका sum less than 1,000 अगर उनका sum खतम क्योंकि आपने आपने कह था any two, तो बस, त और step number two में आप क्या करोगे, theta of one क्योंकि आपको सिरफ उनका sum करके return करवाना है, तो यह क्या बोल दूँगा, मैं selection sort, two pass, two pass selection sort के चला देना, या फिर आप जब मैंने आपको largest निकालने का logic बताया है, इसी को उल्टा कर देना, कि t greater than x i होगा, तो t is equal to x i हो जाएगा, तो smallest स्मॉल स्टा की आप की बताया है, तो आपको समझी पारे होगे, तो आपको समझी पारे होगे, इसी क्या कर रहे हैं, तो नहीं तो मैंने आगे आपको पढ़ानी है, तो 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 आप समझ गयो किसे कर रहे हैं, तो फाइनली हम time complexity कितनी बोलेंगे, theta of n, theta of n for first two passes of selection sort, और उस निए प्रेक्स्ट कितने हो जाएगी ठीटा फ एंथ अफ कोर्स यह सेकेंड अलगोर्धम सोच रहे हैं इस इस एलगो फोड़ा सा ज्यादा बेटर बीहेब कर रहा है यहां बहुत बढ़ी बात बुलूं बहुत बढ़ी बात यह है कि यहां पर हमारी बाइंडरी सर्च कंप् स्टार्ट करेंगे और सबसे पहले ही मैं आपको selection sort पड़ाओंगा तीक है जी selection sort पे हमारा next lecture होगा यहीं जो यहाँ पर बोल रहा सा selection sort 2 पासे सिलादव एंड सौन तो next lecture में मैं मैं आपको पूरी इसकी detail study दिखाता हूं थेक है गोड भी दिखाऊंगा, कॉंप्लेक्स टे भी दिखाऊंगा, सब भूछ दिखाऊंगा, चले ठीक है जी, ओके थैंक्यू सो मग, वीडियो अच्छे लग रहे हैं, प्लीज इनको लाइक करो, वीडियो अगर आप लोगों को मेरा काम पसंद आ रहा है, आप लीज वीडियो पर देख रहे हो तो टॉप राइट को लाद मिल जाएगा, नहीं तो आपको लिंक मिल जाएगा, आप उस लिंक पर क्लिक करके, डोनेशन जो भी देना चाहो दे सकते हो, डाउट की बट प्रब्लम रहते हैं, रियल टाइम डाउट सम सॉल्वनी कर पाते हैं, जस्टे चाह आप और जदा मैनेज़ दिवे में चलना चाहते हो, बहुत अच्छे से प्रॉपर मैनेज़ तरीके से की डाउट सलग लग लग हो, तो आप उसको भी सब्सक्राइब कर सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिशन में मिल जाएगा, सब कुछ फ्री है बही है, मैं किसी पैसे चार चैनल हो गया और मेरा यूट्यूब चैनल हो गया, everything will be free of course, मैं अपने मुझे कभी कुछ नहीं मांगूगा आपसे, ठीक, आप जो देरा चाहते हो, आप वो मुझे दे सकते हो, okay, thank you so much, bye.